सुखी जीवन के लिए यह उपाय अपनाएं। एक, तांबे और लोहे का छल्ला एक साथ कभी ना पहने। दो, पूजा का दीपक रोजाना दो लौंग डालकर जलाएं। तीन, पूजा करने के बाद घंटी और शंख अवश्य बजाएं। चार, झाड़ू हमेशा दरवाजे के पीछे ही रखें। पाँच, कभी भी घर के सभी लोग एक साथ बाहर ना निकले। छह, भोजन हमेशा पूर्व दिशा की ओर बैठकर ही करें। सुखी जीवन के लिए उपाय जरूर अपनाएं। ये पांच काम महिलाएं करने से बचें। एक, शास्त्रों के अनुसार महिलाओं को ओम मंत्र का जप नहीं करना चाहिए। दो, महिलाएं जनेऊ बना सकती हैं, लेकिन जनेऊ धारण का विधान सिर्फ पुरुषों के लिए है। तीन, देवताओं के लिए बलि प्रदान का कार्य हमेशा पुरुष करते हैं, महिलाओं के लिए इस कार्य की मनाही है। चार, गायत्री मंत्र को शापित मंत्र माना जाता है, इसलिए शास्त्रों के अनुसार गायत्री मंत्र का जप भी महिलाओं के लिए वर्जित है। पाँच, हनुमान जी को ब्रह्मचारी माना जाता है, इसलिए हनुमान जी की पूजा तो महिलाएं कर सकती है, लेकिन महिलाओं के लिए हनुमान जी का स्पर्श करने की शास्त्रों में मनाही है। सुखी जीवन के साथ मंत्र। एक, धीरे बोलिए शांति मिलेगी। दो, अहंकार छोड़िए बड़े बनेंगे। तीन, भक्ति कीजिए मुक्ति मिलेगी। चार, विचार कीजिए ज्ञान मिलेगा। पाँच, सेवा कीजिए शक्ति मिलेगी। छह, सहन कीजिए देवत्व मिलेगा। सात, संतोषी बनिए सुख मिलेगा। इतना छोटा कद रखिए कि सभी आपके साथ बैठ सकें, और इतना बड़ा मन रखिए कि जब आप खड़े हो जाएं तो कोई बैठा न रह सके।